लगातार हो रही बारिश ने उपराजधानी से लेकर ग्रामिन इलाके तक जलाशयों को लबालब कर दिया है इसी की चलते सावनेर तहसिल के खापा सिचाईवे भाग अंतरगत खेकरा नाला मध्यम प्रियोजना जलाशय में भी पानी से लबालब हुआ है गत दो दिनों से हुई लगातार वर्षा के चलते यहां का खेकरा नाला जलाशय का जलभंडा रंट्रयानवे दशमलोग 87 प्रतिशत होने के कारण नदी नालों के किनारों के ग्रामों को चेतावनी दी गई है खेकरा नाला मध्यम परियोजना के संबन में परियोजना का पानी गुमावदार गेट से नदी में छोड़ा जा रहा है इस संबन में बताया गया कि 10 सितंबर को प्रात खेकरा नाला मध्यम परियोजना में जलस्तर 335.150 मिटर है पशुदन 22.33512 DLHM है और प्रतिशत 93.87 प्रतिशत है लेकिन वर्तमान में खेकरा नाला मध्यम परियोजना के जल्गरेंक्षेत्र में प्राकृतिक वर्षा के कारण बान में पानी की आवक हो रही है जलाशे का जलस्तर बढ़ रहा है स्विक्रूट जलाशे संचालन योजना के अनुसार पानी की आवक को देखती हुए खेकरा नाला तक मध्यम परियोजना का दिनांग 15.9-2024 को जलाशे का स्तर 334.950 मिटर है नब्बे प्रतिशत रखना हो तो अथा बान में चारु गेट द्वारा पास सेंटीमीटर इससे दो पर तिन बजे खोला गया बान सुरक्षा की दृष्टी से यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि स्लीपे के माध्यम से खेकरा नाला मध्यम परियोजना बान से पानी की निकासी को बान में प्रवा के आधार पर किसी भी समय कम या बढ़ा जा सकता है इसलिए नदी तल में जलस्तर में भारी उरुद्धी के कारण नदी में बाड की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता है समभावित बाड के पानी से जानमाल की हानी नहों इसके लिए अनुरोध है कि हमारे एक शेत्रादिकार वाले तहसिल में कनान नदी और यहां कनान नदी की किनारे ग्रामों के उपर रुक तनुसार दवन्दीद्वारा सर्वजिनी घोजना कराय जाने के समन में अपील की गई है इस प्रकार की जानकारी खापा शाखा के सिचाइवे भाग अबियन तद्वरा प्राप्त हुई इन बीसे न्यूस के लिए खापा स दिजिटा रूम्स प्रिट्ड जूजिक्टल आ इंस्रूम्तल दांस लुस्त इंडोर और उट्डोर लुट्ट्र प्रविंशिल्च अ जूजिर स्कूल कोल्ज थीए वेड़ा हरी ओटर रिग्रोपोस ब्यसात नाग्पूर ओर बांच एरण ये वेड़ाइ नाट्र प्रा कर दो